अगर आप भी मेरी तरह ही बिल्कुल बेकार चीज़ों को रीयूज़ करके और उनसे ही थोड़ी सी जुगाड़बाजी करके अपना घर डेकोरेट करते हैं तो ही आपने इस वीडियो पर क्लिक किया होगा। So so hello and welcome back again to the channel explore life with Pratibha. और आज के इस वीडियो में आपके साथ शेयर करूँगी ब्यूटीफुल सा हैंगिंग planters आइडिया जो घर के बिल्कुल ही बेकार सामान से बनने वाले हैं। सो फ्रेंड्स आपने देख ही लिया है, यहाँ पे मैंने ली है शैम्पू की बॉटल जो मैं काफ़ी टाइम से वेट कर रही थी कि इनका शैम्पू फिनिश हो जाए और मैं इस तरह का डीआईवाई क्रिएट कर सकूँ। तो मैंने इनका जो लेबल होता है वो रिमूव कर लिया है। आसानी से आप नाइफ़ से या फिर सीज़र से इनको हटा लीजिए और बस इसके बाद हम इनको अब paint करेंगे। तो सबसे तो अगर डायरेक्टली हम इनके ऊपर वाइट paint करते हैं तो paint बहुत ज़्यादा लगता है, उसके दो तीन कोट हमें करने पड़ते हैं। तो इस चीज़ से बचने के लिए सबसे पहले हम यहाँ पर घर का बनाया हुआ जैसो यूज़ करेंगे। उसके लिए मैंने ले ली थी वॉल पुट्टी, दो चम्मच वॉल पुट्टी ली थी, थोड़ा सा फेविकोल लिया था और उसके अंदर डाल दिया था पानी और थोड़ा थिक सा इसका जो मिक्सचर बना के आप इसको ब्रश से या फिर आप स्पॉन्ज की हेल्प से इनके ऊपर कर लीजिए और जब ये अच्छी तरह से सूख जाएँ तो उसके बाद इनके ऊपर करना है paint. और फ्रेंड्स इसकी जगह पर आप ग्लास बॉटल का भी यूज़ कर सकते हैं। और यहाँ पर एक ये cardboard रोल था जो मेरी बेटी ने paint किया था। तो जब मैं ये डीआईवाई बना रही थी तो मेरी बेटी को भी इंस्पिरेशन मिली, तो उसने भी एक डीआईवाई बनाया है, आपको वीडियो के एंड में देखने के लिए मिलेगा। और जैसे कि अभी समर ब्रेक चल रहा है तो बच्चों की छुट्टियां होंगी, तो इस तरह के डीआईवाई आप बनाएंगे तो बच्चों को भी उससे इंस्पिरेशन मिलेगी। और घर की जो बेकार चीज़ें हैं उनको आप डेकोरेट करके अपने घर को तो सजा ही सकते हैं, साथ ही साथ आप एनवायरनमेंट में भी में भी पॉल्यूशन फैलने से रोक सकते हैं, क्योंकि जितना हम plastic वेस्ट जो है बाहर डंप करते हैं तो वो एनवायरनमेंट में गंदगी ही फैलाते हैं। तो इस चीज़ से भी आप आ, मतलब एनवायरनमेंट को हेल्प कर सकते हैं। मेरा ये आइडिया आपको कैसा लगा है कमेंट करके ज़रूर बताइएगा। तो यहाँ इस तरह से मदर नेचर की तो हेल्प हो ही जाएगी, साथ ही साथ आपके पॉकेट से बहुत सारा जो पैसा खर्च करते हैं आप डेकोरेशन पे वो तो बचेगा ही। तो यहाँ पर जो मैंने जैसो किया था वो थोड़ा खुरदरा सा हो जाता है, तो उसको मैंने थोड़ा सा घिस लिया था ताकि इसकी जो सरफेस है थोड़ी सी स्मूथ हो जाए। और उसके बाद मैंने इसके ऊपर वाइट paint कर लिया था। यहाँ पर मैंने एक्रेलिक कलर यूज़ करे हैं। अगर आप इसकी जगह पर वॉल paint आपके पास वाइट कलर का हो तो वो भी यूज़ कर सकते हैं, लेकिन वॉल paint अगर आप यूज़ करेंगे तो सारे ही इसके ऊपर जो आप डेकोरेशन या डिज़ाइन बनाएंगे तो वॉल paint ही यूज़ करना पड़ेगा। तो एक्रेलिक कलर के एक दो कोट कर लीजिए जब तक ये नीचे वाला जो आ, मतलब इसकी सरफेस है plastic की वो विजिबल ना हो। तो मैंने यहाँ पे करने के बाद इसके बाद मैंने रैंडमली ड्राइंग बनाना शुरू कर दिया था। थोड़ा सा मैंने पेंसिल से पहले ड्रॉ कर लिया था और सिंपली मैं यहाँ पर लीव्स का पैटर्न ड्रॉ कर रही हूँ। और इस तरह का डीआईवाई बनाने का मेरा बहुत दिनों से मन था। एक्चुअली इस वाले जो आर्ट को है bohoart कहते हैं या फिर कुछ और कहते हैं, अगर मैं सही नहीं हूँ तो प्लीज़ मुझे कमेंट करके ज़रूर बताइएगा। तो यहाँ पर मैंने सिंपल लीव्स बना ली हैं और पिंक कलर की लीव्स बनाई हैं। ये वाला कलर मैं मेंशन कर दूँगी यहाँ पर स्क्रीन पर।
और उसके बाद कुछ लीव्स मैंने यहाँ पे ग्रीन कलर की बनाई हैं, जिसका आइडिया मुझे पिंटरेस्ट से मिला था। तो अगर आप भी क्रिएटर हैं और इस तरह से डीआईवाई करते हैं तो पिंटरेस्ट से आपको बहुत सारे इस तरह के आइडियाज़ मिल जाएँगे। इस एक्चुअली ये जो bohoart होता है तो ओवरलैप करके इसमें नीचे रैंडमली डिज़ाइन बनाए जाते हैं, कोई भी इसको बना सकता है आसानी से। अभी जो दूसरी वाली बॉटल्स हैं उसमें आप देखिएगा मैंने कैसे ड्रॉ किया है। तो यहाँ पर ये वाली बॉटल कंप्लीट कर ली है मैंने ग्रीन कलर के साथ। तो दूसरी वाली बॉटल में मैं यहाँ पर बड़े बड़े डिज़ाइन बनाऊँगी। और इस तरह की आर्ट करने के लिए आपको कोई ख़ास लर्निंग की ज़रूरत नहीं होती है। अगर आपको मेरी तरह ड्राइंग नहीं आती है तो आप भी इसको आसानी से बना सकते हैं। तो यहाँ पर मैं सर्कल ड्रॉ कर रही हूँ। यहाँ पे मैंने चौड़ा वाला ब्रश ले लिया है और देखिए कितने सिंपल तरीके से यहाँ पर सर्कल ड्रॉ होते जा रहे हैं। तो जगह जगह मैंने रैंडमली कहीं पे भी सर्कल और हाफ सर्कल ड्रॉ कर दिए हैं येलो कलर से। और फ्रेंड्स, इस तरह का जब आर्ट बनाते हैं तो बहुत ही पेशेंस की ज़रूरत होती है, लेकिन ये वाला जो काम मैं कर रही थी बहुत ही रिलैक्सिंग था, क्योंकि इसमें मेरे को कोई ख़ास डिज़ाइन बनाने की ज़रूरत नहीं पड़ रही थी। और सर्कल से ही और बिल्कुल रैंडम डिज़ाइन से ही आप bohoart बना सकते हैं। तो यहाँ पर मैंने येलो कलर सूख जाने के बाद येलो और रेड को मिला के ऑरेंज कलर बना लिया था। आप इस तरह की शेड लीजिएगा जो सिमिलर से हों, एक लाइट लीजिए और एक डार्क लीजिए, तो आपका जो डिज़ाइन बनेगा वो उभर कर आएगा। तो यहाँ तो यहाँ पर ऑरेंज कलर के भी बड़े-बड़े सर्कल मैंने ड्रॉ कर लिए हैं जो येलो कलर को ओवरलैप कर रहे हैं। तो ये वाली भी बॉटल कंप्लीट हुई और इस वाली बॉटल पे मैंने, क्योंकि मैंने ऑरेंज कलर अभी बना के रखा हुआ था, ये सूख ना जाए, तो मैंने सोचा कि इसी को यूज़ करती हूँ। और जो भी मैं डीआईवाई बनाती हूँ उसमें मैं सोचती हूँ कि मैं कम से कम कॉस्ट लगाऊँ। हालांकि जो कलर हैं वो भी मार्केट से ख़रीदने पड़ते हैं, लेकिन अगर आप थोड़ा सा दिमाग लगाएं, थोड़ी सी जुगाड़बाजी लगाएं, तो आपकी जो चीज़ है वो अच्छी बन के तैयार होगी और आपका जो कॉस्ट आएगी उसकी वो भी कम आएगी। तो इस बॉटल पर मैंने थोड़ा सा डिफरेंट डिज़ाइन किया है। यहाँ पर ऐसे ही रैंडमली एक शेप बना दी है बड़ी सी और साथ में थोड़े से सर्कल ड्रॉ कर लिए थे। और अब इसके अंदर जो इसको ओवरलैप करते हुए दूसरा जो कलर यूज़ करेंगे वो येलो यूज़ करेंगे। आप कोई भी पेस्टल कलर यूज़ कर सकते हैं, लाइट कलर यूज़ कीजिएगा, जैसे लाइट ब्लू के साथ डार्क ब्लू यूज़ कर लीजिए या फिर ग्रे कलर के साथ हल्का सा ब्लैक कलर यूज़ कर लीजिए। थोड़े से पेस्टल कलर यूज़ करेंगे तो bohoart आपका खिल कर आएगा। तो यहाँ पर येलो कलर से भी मैंने एक सेम वैसा ही पैटर्न ड्रॉ कर लिया है जो मैंने ऑरेंज कलर से किया था।
और फ्रेंड्स ये वाला जो DIY है ना, मैंने काफ़ी टाइम लगाकर बनाया क्योंकि एक तो गर्मी इतनी ज़्यादा है, लॉबी में सेटअप करना पड़ता है तो थोड़ा सा काम मैं लॉबी में करती थी, फिर अंदर एसी वाले रूम में बैठ जाती थी जाकर, क्योंकि आपको गर्मी तो पता ही है कितनी ज़्यादा हो रही है 52 से ज़्यादा टेम्परेचर हो रखा है तो इस टाइम पर DIY बनाने का बिल्कुल भी मन नहीं करता है। यही रीज़न है कि मेरे जो काफ़ी टाइम से वीडियो भी नहीं आ रहे हैं तो वैसे भी रिलैक्सिंग टाइम चल रहा है, समर वेकेशन चल रही है, थोड़ा सा एंजॉयमेंट चल रहा है बच्चों के साथ, कुछ मौज मस्ती चल रही है। आप लोग क्या कर रहे हैं समर वेकेशन में, मुझे कमेंट करके ज़रूर बताइएगा। वेल, ये जो काम था काफ़ी रिलैक्सिंग था, तो मैंने आराम से बनाया है और पेशेंस के साथ आप कोई काम करते हैं ना तो उसके रिज़ल्ट ऑसम होते हैं। तो बस अब ये वाले डिज़ाइन सूखने के बाद इसके ऊपर हम ब्लैक कलर से लीव्स का पैटर्न बनाएंगे अगेन। तो पहले मेरे माइंड में कुछ और था, लेकिन जब हम कोई चीज़ बनाते हैं ना तो बनाते बनाते कुछ और ही बन जाता है। लेकिन जो भी बन रहा है अपनी क्रिएटिविटी से आप अपने अकॉर्डिंग बना सकते हैं। और इस तरह का जो वॉल हैंगिंग या फिर वॉल हैंगिंग planters कहिए आप, मैंने पिंटरेस्ट पर, अमेज़ॉन वगैरह पर देखा था तो काफ़ी कॉस्टली था। तो तभी जैसे मैंने देखा था तभी मैंने मन बना लिया था कि इसको मुझे खुद बनाना है, क्रिएट करना है। और यहाँ पर ये जो ब्लैक कलर से मैं फिल कर रही हूँ, पहले मैंने जो ग्लास का जो ग्लास कलर होते हैं उसका जो आउटलाइन हाईलाइटर होता है वो मैंने यूज़ किया था, लेकिन वो थोड़ा फैल रहा था, स्मज हो रहा था, तो मैं तो फिर मैंने उसको रख दिया। और यहाँ पर ज़ीरो नंबर के ब्रश से ही मैं ब्लैक कलर से ये लीव्स का पैटर्न बना रही हूँ। और आप छोटी बड़ी या फिर जैसा मर्जी आपको लीव्स बनानी है, उसके अंदर बीच में डिज़ाइन बनाना है, पत्तियों का जो होता है लाइंस होती हैं तो वो भी ड्रॉ कर सकते हैं। कुछ पत्तियों को मैंने फिल कर दिया है, पूरा डार्क कर दिया है, कुछ में डिज़ाइन बनाया है और कुछ को खाली छोड़ा है। तो और अगर आपने अभी तक ये वाला आर्ट नहीं किया है तो ज़रूर से बनाइएगा, पेपर पर ही बनाइएगा, बहुत ही रिलैक्सिंग होता है। तो यहाँ पर मैंने कंप्लीट कर ली है ये सारी बॉटल और अभी मैं यहाँ पर साइड में एक पिक लगा दूँगी। जो cardboard रोल पर मेरी डॉटर ने बनाया था तो उसको भी मैंने planter की तरह अपनी वॉश बेसिन के ऊपर सजा दिया है। तो इस तरह से आप क्रिएटिविटी करेंगे तो आपके बच्चों को भी इंस्पिरेशन मिलेगी और आपके पास बहुत सारे आइडियाज़ होंगे अपने बच्चों को इन्वॉल्व करने के। और इस तरह की एक्टिविटी में जब बच्चों को इन्वॉल्व करते हैं तो वो काफ़ी चीज़ें सीखते हैं, रादर देन कि वो अपना मूवीज़ वगैरह देखने में या फिर गेम्स खेलने में अपना टाइम वेस्ट करें। तो यहाँ पर तीनों बॉटल्स मेरी बन गई हैं। अब यहाँ पर देखिए इसके ऊपर मेरे को एक कोट लिखना था। एक्चुअली ये जो चार बॉटल थी, मैं अभी आपको यहाँ पर साइड में पिक लगा दूँगी, तो एक बॉटल मेरी बेटी ने पहले ही चुरा ली थी, तो मुझे इन तीनों पर ही डिज़ाइन बनाना पड़ा। तो यहाँ पर मैंने इस पर लिख दिया है गुड वाइब्स ओनली। तो पहले यहाँ पर मैंने वही हाईलाइटर यूज़ किया था, लेकिन फिर वो स्मज हो रहा था, तो फिर मैंने paint से ही उसके ऊपर गुड वाइब्स लिख दिया है। और इसके बाद आप वार्निश ज़रूर कीजिएगा, मेरे पास वार्निश नहीं थी तो वो मैंने नहीं करी है। और यहाँ पर एक बहुत पहले मैं लेकर आई थी इस तरह का ये लकड़ी का टुकड़ा जो पेड़ की टहनी होती है, तो हमारे पास में एक टिम्बर की शॉप है।
एक बार ना मैं अपने हस्बैंड के साथ कहीं जा रही थी तो मुझे इस तरह के लकड़ी के टुकड़े दिखाई दिए तो फटाफट से मैंने वहाँ से ले लिए। जो क्रिएटर होता है ना, वो इस तरह के काम ज़रूर करते हैं। अगर आप भी करते हैं तो मुझे कमेंट करके ज़रूर बताइएगा। तो यहाँ पर मैंने मैक्रे में रोप लेने गई थी तो मुझे ये वाली मैक्रे में रोप मिली तो उसकी मैंने यहाँ पे बना ली है एक ब्रेड। और तीन पार्ट लीजिएगा और चोटी की तरह गूंद लीजिएगा और बस अब इसको हमें अटैच करना है। और मैंने यहाँ पे जो ये लकड़ी का जो टुकड़ा था इसके ऊपर मैंने वार्निश कर दी थी, वुड वार्निश। आप इसे चाहें तो खाली भी छोड़ सकते हैं या फिर आप इसके ऊपर मनचाहा paint भी कर सकते हैं। और यहाँ पर अब इन्हें मुझे हैंग करना है तो यहाँ पर मैं इस तरह से बराबर बराबर रस्सी काट ली थी और इन तीनों को मुझे यहाँ पे हैंग करना था तो मैं इसमें नॉट लगा रही थी, लेकिन ये आइडिया मेरे हस्बैंड को बिल्कुल भी पसंद नहीं आया। तो उन्होंने कहा कि इस तरह से मत लगाओ, इनको इस तरह से लगाओगी तो ज़्यादा अच्छा लगेगा। तो जब भी कोई DIY बनाते हैं तो उसमें अपने फैमिली मेम्बर्स की भी सलाह लीजिए, हो सकता है कि आपका जो आइडिया ज़्यादा अच्छा ना हो, उनका आइडिया ज़्यादा अच्छा हो। और वाकई में जो उनका आइडिया था वो बहुत ही अच्छा था। तो अच्छी तरह से उन्होंने जो ये रस्सियाँ थी उनको कील से सिक्योर कर दिया था और काफ़ी स्ट्रॉन्ग ये जो वॉल डेकोर हमारा बन गया था। और ऐसा मैंने अमेज़ोन पर देखा था बहुत पहले, उसकी एग्जैक्ट पिक तो मेरे पास नहीं है। मैं यहाँ पर साइड में अभी रिसेंटली मैंने एक देखा है जो काफ़ी कॉस्टली आते हैं इस तरह के वॉल डेकोर। आप चाहें तो इसे सिंपली हैंग भी कर सकते हैं बिना इस ब्रांच के, या फिर आप इस तरह से भी डेकोर कर सकते हैं अपने घर को। और फ्रेंड्स, ये वीडियो अपलोड करने से पहले मैंने अपनी बहन को दिखा दिया था जो खुद भी DIY बनाती है, तो उसने बोला कि तू इतनी क्रिएटिव कब से हो गई। तो DIY हमेशा ऐसा बनाओ कि जो भी देखे बोले वाह वाह, और बेकार समझकर बिल्कुल भी मत फेंकना कबाड़ को, क्योंकि कबाड़ से ही आप घर सजा लोगे और लोग पूछेंगे आपने कहाँ से ख़रीदा। I hope friends ये वीडियो आपको पसंद आएगा तो प्लीज़ वीडियो को लाइक कीजिए और ऐसी ही वीडियोज़ देखने के लिए चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए। आपसे जल्दी ही मिलूंगी नेक्स्ट वीडियो में। Bye bye.